हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel. Last video में हमने ये बनाया था, बोथ साइड वॉलेट बनाया था, ठीक है। ये ऐसे यहाँ से ओपन होता था एक साइड से और एक इस साइड से ओपन होता था, ठीक है। तो इसमें ही आज हम क्लच बनाएंगे थोड़ा बड़ा, ठीक है। ऐसे में आ, मैंने मटेरियल रेडी कर रखा, मैं आपको बताती हूँ वीडियो में कैसे बनाना है। तो इसी में आज हम बड़ा बनाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का video. Okay friends, let's start.
Material इसमें लग रहा है हमारा, थोड़ा सा ही कपड़ा चाहिए हमें। इसकी लंबाई चौड़ाई मैं अभी आपको बता देती हूँ, दो पीस चाहिए इसके सेम के, ठीक है। ये मैंने दो, मेरा कुछ सर्दियों का कपड़ा था, ये कहीं और यूज़ नहीं होता तो मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ इसको। शेप आप देख लीजिए, ऐसी शेप ही चाहिए इसकी। ये साढ़े ग्यारह इंच है इसकी लंबाई और इसकी चौड़ाई है साढ़े आठ इंच, साढ़े ग्यारह बाई साढ़े आठ इंच का हमें कपड़ा चाहिए। हमें फोर पीसेस चाहिए हमें इसके, ठीक है। ये ऊपर मैंने इस पर टैटरो लगा रखी है जो चिपक जाती है, अगर ये ना हो तो सिंपल कपड़ा इससे भी आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ हमने सिलाई करनी है और वैसे ही मैंने सेम इसका कटिंग कर लिया है। दूसरा दोनों अपोजिट होने चाहिए, ये इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। ये दोनों मैंने अलग अलग कलर में ही बना रही हूँ, ठीक है। जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ बस ऐसे ही शेप आप बना सकते हैं। शेप वैसे आप अपने हिसाब से चेंज करते हैं, लेकिन दोनों चीज़ अपोजिट होनी चाहिए, ठीक है। ये मैं कर लेती हूँ इसको स्टिच और बताती हूँ आपको इसको कैसे स्टिच करना है, ठीक है। ये कर लेती हूँ मैं स्टिच। नीचे से थोड़ा सा हमने ओपन छोड़ना है, वो छोड़ा हुआ है हमने, ताकि इसको हम टर्न कर सकें, सीधा कर सकें, ठीक है। ये थोड़ा मैं वीडियो आपको भगा के दिखा रही हूँ ताकि ज़्यादा लंबा वीडियो ना हो, ठीक है। इसको अच्छे से कटिंग कर लेंगे और मैंने तो जिगजैग वाली सीज़र से कर रही हूँ, अदरवाइज़ आपको गुलाई में कट भी लगाने पड़ेंगे, ठीक है। यहाँ से हम इसको आ, सीधा कर लेंगे, फोल्ड कर लेते हैं। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करके जाइएगा फ्रेंड्स, आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। इसको अच्छे से करके हम इसको टॉप स्टिच लगा लेंगे। अच्छी फिनिशिंग के लिए टॉप स्टिच लगाना ज़रूरी है। ये मैं टॉप स्टिच लगा लिया है, दूसरों का भी हम रेडी कर लेंगे। मैंने अच्छे से आयरन कर लिया है इसको, आयरन से फिनिशिंग अच्छी आती है, ठीक है। बस ये थोड़ा सा स्टेप है जो मैं बताने वाली हूँ, इसको थोड़ा केयरफुली करिएगा, ठीक है। ये नीचे से हमने चार इंच ऊपर की तरफ एक लाइन लगानी है, ठीक है फ्रेंड्स। सीधी आप लाइन लगाइएगा। छोटा वाला जो मैंने वॉलेट बताया था उसमें भी ये सेम है, उसमें तीन इंच का था, ये इसमें चार इंच का है। तो बस है, बाकी इसका बनाने का तरीका दोनों सेम है। ऊपर भी हमें फोर इंच का और एक लाइन लगानी है।
ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत अच्छा क्लच बनेगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसको सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करिए। ये मैंने सीधी लाइन लगा ली है इसकी, ठीक है, फोर इंच नीचे से उसके ऊपर भी फोर इंच। ओके फ्रेंड्स, इसको हमने कैसे स्टिच करना है ये मैं आपको बताती हूँ। एक बार इसको हम रखेंगे ऐसे ऑपोजिट, देखिए जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ बिल्कुल ऐसे ही आएगा, नीचे ऊपर से बिल्कुल सेम। अच्छे से इसको करके पिन लगा लेंगे, ठीक है। और फिर हमने साइडों से एक एक इंच छोड़ के ऊपर को लाइन लगानी है एक, जैसे एक इंच इधर से और एक एक इंच ही दूसरी साइड से भी हमने करना है, ठीक है। तो हमारा ये बॉक्स बन जाएगा ऐसे। तो हमें ऊपर स्टिच नहीं लगानी, जहाँ जहाँ मैं लगा रही हूँ यहाँ से ऐसे से ऐसे लगानी, ऊपर वाला ओपन रहेगा जहाँ हम अपने हैंकी वगैरह कुछ रख सकते हैं। मैं इसको स्टिच लगा के आपको दिखाती हूँ, ठीक है फ्रेंड्स, किसको कैसे स्टिच करना है। तीन तरफ से स्टिच करना है, ऊपर वाली साइड स्टिच नहीं करना है। दोनों को अच्छे से पिन करके हम इसको स्टिच कर लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये मैंने इसको स्टिच कर लिया है। वीडियो अच्छा लग रहा हो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमारा हो गया है, पिन हम हटाएंगे और ये देखिए एक इस तरफ से बन गया। अच्छे से धागे वागे काट लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमारा एक क्लच इस तरफ से बनेगा और ऐसे ही अपोजिट साइड हम करेंगे तो दूसरे तरफ से भी बन जाएगा। ये बहुत ही इजी है। ऐसे आप इनवेल्प भी बना सकते हैं, जो सगन वगैरह देने के लिए ना, ये जो मैं डबल बना रही हूँ, सिंगल भी बना सकते हैं आप इसको, ठीक है। अब मैं इसके ऊपर मैग्नेटिक बटन लगाऊंगी। ये मैंने मैग्नेटिक बटन लगा लिए हैं, अभी स्टिच नहीं करा, ये हम पहले लगा लेंगे। ये मेरे पास वुडन के बटन थे, कहीं से निकले थे, वेस्टी मटेरियल है ये। ये मैं इसके ऊपर ग्लू गन से लगा लूँगी, ठीक है। आपके पास ये ना हो तो आप वेलक्रो आती है, वेलक्रो भी लगा सकते हैं थोड़ी सी, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमने जहाँ जहाँ स्टिच करना चारों तरफ से, जैसे मैं बता रही हूँ वैसे ही करना है और हमारा क्लच बिल्कुल रेडी हो जाएगा, ठीक है। ये इस दोनों तरफ से और दूसरे वाले क्लच में भी इस, इस तरफ से भी एंड इस तरफ से भी हमारा हम इसको स्टिच कर लेते हैं, ठीक है। बहुत ही जल्दी बनने वाला, बहुत कम मटेरियल बनने वाला। आप अच्छा अच्छा अपना फैब्रिक, ब्रोकेट का फैब्रिक होता है, नेट का भी फैब्रिक होता है, तो उससे आप बनाइए और भी सुंदर, जितना अच्छा आपका फैब्रिक होगा उतना ही सुंदर ये आपका क्लच बनेगा, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमारा रेडी हो गया है, ठीक है। तो ये मैं इसके ऊपर ग्लूगन से लगा लेती हूँ। थोड़ा सा कवर करना ज़रूरी है इसको, क्योंकि इसके ऊपर लगा होता है स्टिकर सा स्टील वाला, तो थोड़ा सा दिखता है। ये मैंने दोनों तरफ लगा लिया है। ये हमारा क्लच हो गया बिल्कुल रेडी। आप इसको फ्लॉन्ट करिए, कहीं भी लेके जाइए, एक में मोबाइल डालिए, देखिए मैं इसमें मोबाइल भी डाल रही हूँ। ये हमारा छोटा था, मैंने बनाया था जो, इसका लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, तो आप उसमें जाके ये छोटा वाला वॉलेट चेक कर सकते हैं। इसमें एक साइड आप कार्ड डाल सकते हैं, एक साइड अपने अपने पैसे डाल सकते हैं, ठीक है। इसमें एक तरफ हम मोबाइल डालेंगे, दूसरी तरफ आप अपना हैंकी डालिए, पैसे डालिए, कुछ भी डालिए, ठीक है। इस तरफ आप अपने पैसे वगैरह डाल सकते हैं, यहाँ आप अपना हैंकी डाल सकते हैं, कागज़ वगैरह कुछ डालना है तो ये स्पेस है तो ये भी डाल सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा हो और सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं बहुत जल्द ही आपसे मिलूँगी, ठीक है फ्रेंड्स। ये छोटे छोटे कपड़ों के टुकड़ों में से आपका ये चीज़ें बन जाती हैं जो बहुत काम आती हैं, और नहीं तो आप किसी को गिफ्ट कर सकते हैं इसको बना के, ठीक है। अपनी मम्मी को, अपनी मासी को, ठीक है, चाची ताई नानी जिसको भी देना चाहें आप इसको बना के दे सकते हैं। Thank you for watching. Next video में जल्दी आपसे मिलते हैं।